Hello friends, welcome back to Pi Study Circle. So guys, title से आप लोग का आइडिया लग ही गया होगा कि आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं 10th NIOS वाले बच्चों का जो Business Studies सब्जेक्ट है, जिसका कोड है गाइस 215। सो उसका जो है हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए यहाँ पर मैं Solve question paper लेकर के आ गई हूँ आप लोगों के लिए, ताकि आपको आइडिया हो जाए अच्छे से कि पेपर आपका किस तरीके से आता है। तो Business Studies के लिए काफ़ी बच्चों के कमेंट्स आ रहे थे कि मैम पूरा पेपर सॉल्व करके हमें बताइए। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। आपको पता है कि पूरे 100 मार्क्स का आपका ये पेपर है और टाइमिंग जो है इसकी वो है पूरे 3 आवर्स, ठीक है, क्योंकि लंबा चौड़ा पेपर है, 100 नंबर का है तो 3 घंटे का पूरा का पूरा पेपर है। क्वेश्चन प्लस आंसर आपको यहाँ पर दिखाने वाली हूँ, आप देख सकते हैं। स्टडी कर रहे होगे तो काफ़ी क्वेश्चन जो है आपको एकदम समझ में आ जाएंगे देखते ही। सो गाइस, स्टार्टिंग के जो क्वेश्चन आते हैं आपके, आप देख सकते हैं। पहली बात कि सारे प्रश्न अनिवार्य हैं और सभी के क्वेश्चन के जो मार्क्स हैं वो उसके सामने दिए गए हैं। स्टार्टिंग के जो क्वेश्चन हैं वो कुछ क्वेश्चन आपके एमसीक्यूज होंगे, आप देख सकते हो। पहला क्वेश्चन 1 नंबर का है, मल्टीपल चॉइस, जिसमें आपका ऑप्शन सी सही है। तो दूसरा भी कुछ इसी तरीके से आप लोग देख सकते हैं, यहाँ से आपको आइडिया हो जाएगा कि किस तरीके से आपके पेपर आते हैं। देन उसके बाद आता है हमारा थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन भी हमारा गाइस एमसीक्यूज है और फोर्थ क्वेश्चन भी एमसीक्यूज है, फिफ्थ क्वेश्चन भी आप लोग देख सकते हैं। और इसके बाद हमारा सिक्स क्वेश्चन आता है। सिक्स सिक्स क्वेश्चन के अंदर भी आपको चार ऑप्शन गिवन मिलेंगे, आप लोग ये भी देख सकते हैं। ये रहे इधर राइट हैंड साइड पर वीडियो के, आपको यहाँ पर सिक्स क्वेश्चन के जो चार यू नो ऑप्शंस मिल जाएंगे। इसका सी आंसर आपका राइट है। देन उसके बाद सेवन, क्वेश्चन नंबर सेवन भी आपका एमसीक्यूज है, एट भी आपका एमसीक्यूज ही है, ठीक है। एट्थ के बाद आपका नाइन्थ है, नौकरी का अर्थ क्या है भाई ये आपको बताओ। मल्टीपल चॉइस में ऐसे ऐसे छोटे क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। उसके बाद जो है दसवां क्वेश्चन भी आपका मल्टीपल चॉइस ही है। और चलिए तो देखिए आगे बढ़ लेते हैं। सो, कुछ इस तरीके से आपके जो 10 क्वेश्चंस हैं वो होंगे आपके एमसीक्यूज, मतलब 10 स्टार्टिंग के क्वेश्चन आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है। अगर आप अच्छे से अपने syllabus को पढ़ते हो तो मल्टीपल चॉइस पे आपको पूरे के पूरे नंबर मिल जाते हैं, क्योंकि एक टिक ही तो करना होता है। लेकिन टिक करने से पहले भी आपको ध्यान से टिक करना पड़ेगा, क्योंकि या तो एक नंबर पूरा मिलेगा या फिर कुछ नहीं मिलने वाला, ठीक है। सो मल्टीपल चॉइस को तो आपको बहुत ही ध्यान से जो है आंसर करना है। इसके बाद गाइस जो आपके क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं वो होते हैं आपके 3 मार्क्स वाले क्वेश्चन। तो ग्यारहवें क्वेश्चन से ही आपका 3 मार्क्स वाला स्टार्ट हो जाता है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर दो चीज़ें पूछी हैं कि बी टू बी व्यवसाय से व्यवसाय करना और बी टू सी व्यवसाय से उपभोक्ता, दोनों के बारे में आप थोड़ा थोड़ा लिखेंगे। इसी तरीके से कोई भी आपको टॉपिक दिया जा सकता है, 3 नंबर का होगा वो। सो आप देखिए यहाँ पर आपका जो है ये क्वेश्चन है, इसका आंसर पहले बी टू बी व्यवसाय से व्यवसाय जो है यहाँ लिखेंगे, फिर इसके बाद इधर की साइड आप आ जाएंगे। यहाँ पर आपको देखना है वीडियो के you know left hand side पर, ठीक है। सो ये रहा आपका बी टू सी व्यवसाय से उपभोक्ता, यहाँ तक इस तरीके से आपका ये 3 मार्क्स वाला क्वेश्चन बैठता है। 2 पॉइंट आपको यहाँ कवर करने हैं। इसी तरीके से कोई भी पॉइंट्स आ सकते हैं। ग्यारहवें के बाद आपका जो बारहवां क्वेश्चन होगा वो भी 3 मार्क्स का होगा कि भी प्राथमिक उद्योग की व्याख्या कर, कीजिए, इसके कोई दो उदाहरण दीजिए। उद्योग की व्याख्या कर देना, उसके बाद इसके उदाहरण दे देना। आप 4 से 5 लाइन में आराम से आंसर दे सकते हैं अगर आपका 3 नंबर का क्वेश्चन है। देन आपका क्वेश्चन नंबर 13 आता है, तो क्वेश्चन नंबर 11, 12, 13, 13 में भी आपका जो है 3 मार्क्स का ही क्वेश्चन होगा। 13 के बाद अगर हम बात करें 14 की, तो 14 जो क्वेश्चन होता है आपका वो भी 3 मार्क्स का ही होता है। लंबा चौड़ा क्वेश्चन है, कुछ इस तरीके से कैसा भी क्वेश्चन आपको मिल सकता है। तो 14 का आंसर देखने के लिए आपको आना पड़ेगा वीडियो के राइट हैंड साइड पर आपको यहाँ दिख जाएगा। तो ये क्वेश्चन जो है फोर्टीन का ही है, यहाँ से यहाँ तक, ये भी आपका थ्री नंबर का ही था। आगे आपका क्वेश्चन नंबर जो फिफ्टीन होता है, मतलब दस से हमारा जो है दस तक एमसीक्यूज थे, और अगर आप देखें तो ग्यारहवें क्वेश्चन से आपके थ्री मार्क्स वाले क्वेश्चन हो गए हैं स्टार्ट। तो अभी हम बारहवें पंद्रहवें पर हैं, तो ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह पाँच क्वेश्चन हमारे थ्री थ्री मार्क्स वाले हो गए हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर अगेन आपको जो है दो टॉपिक दिए गए हैं कि नमूना परीक्षण द्वारा क्रय या फिर निरीक्षण द्वारा क्रय, इनके बारे में आपको लिखना है। जब कभी इस तरीके के दो पॉइंट लिखने को आ जाएँ तो उनकी डिटेल में बता दो आपको उसके बारे में क्या पता है, ठीक है। सो फिफ्टीन तक जो है आपका ये रहा कि भाई फिफ्टीन जो है नमूना परीक्षण द्वारा क्रय और निरीक्षण द्वारा क्रय, ये आप इस तरीके से लिखेंगे। उसके बाद आपका सिक्सटीन क्वेश्चन जो होगा वहाँ से गाइस आपकी स्टार्टिंग हो जाएगी चार नंबर वाले क्वेश्चन की। मतलब क्वेश्चन नंबर वन से टेन तक आपके क्या थे, एमसीक्यूज, ठीक है। इसके बाद आपके इलेवन से जो है फिफ्टीन तक थे आपके थ्री मार्क्स वाले, और अब हमारे स्टार्टिंग हो रही है सिक्सटीन मार्क्स सिक्सटीन क्वेश्चन की, जो कि चार नंबर का होगा। यहाँ पर भी दो पॉइंट अगर इस तरीके से गिवन है तो थोड़ा इसके बारे में थोड़ा इसके बारे में लिखेंगे, तब आपको दो दो नंबर दोनों के बारे में मिल जाएंगे। तो व्यवसाय संगठन के साझेदारी स्वरूप की निम्न विशेषताओं को समझाना है। अब देखिए यहाँ से आप वीडियो के इधर you know और लेफ्ट हैंड साइड पर आएंगे और आप देख सकते हैं इस तरीके से आप लिखेंगे। सिक्सटीन के बाद फिर आएगा आपका क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। सेवनटीन में निम्न प्रकार के भंडार गृहों को समझाइए, इस तरीके से आपको लिखना है। तो भंडार गृह यानी बंधक भंडार गृह क्या होता है, सार्वजनिक भंडार गृह क्या होता है, ये भी सेवनटीन भी आपका चार नंबर का क्वेश्चन है। मतलब सिक्सटीन और सेवनटीन अभी दोनों ही जो आपके क्वेश्चन है वो चार नंबर वाले हैं, आप देख सकते हैं। तो इन दोनों की डेफिनेशन लिखेंगे कि भी बंधक भंडार गृह क्या होता है, उसके बाद सार्वजनिक भंडार गृह क्या होता है। उसके बाद गाइज आपका आया है क्वेश्चन नंबर एटीन, जो अगेन आपका चार नंबर का ही क्वेश्चन है। इसमें आप क्या करना है, बैंक और साहूकार के बीच चार अंतर बताना है। अंतर को किसी ऐसे डायग्राम में भी बता सकते हो या बीच में ऐसे ही लाइन खींच के एक तरफ बैंक और दूसरी तरफ साहूकार, या फिर जो भी आपका इस तरीके का कोई पॉइंट दे अंतर पूछे तो आप जो है बता सकते हो उसमें, ठीक है। अब आप आ जाएंगे इसके आंसर को देखने के लिए। चार अंतर पूछे हैं तो यहाँ पर वीडियो के राइट हैंड साइड पर आप आ जाएंगे, चार नंबर के क्वेश्चन यहाँ चल रहे हैं तो आप कुछ इस तरीके से इनको लिखते हुए चले जाएंगे। चलिए ठीक है, अब देखिए आपका आ गया है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। नाइनटीन जो क्वेश्चन है वो भी आपका चार नंबर का ही है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन से आपके चार नंबर वाले क्वेश्चन स्टार्ट हुए थे। सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन और नाइनटीन, चार चार नंबर वाले क्वेश्चन ही आपके यहाँ पर चल रहे हैं। इस तरीके का कोई भी क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाएगा चार नंबर में। तो अभी ये आंसर फिनिश नहीं हुआ है, यहाँ आप देख सकते हैं वीडियो के लेफ्ट हैंड साइड पर। तो आपको यहाँ पर कुछ पॉइंट्स थे जो आपको बताने थे। पहला पॉइंट था कि भी स्वयं you know स्वयं सहायता का दायित्व, दूसरा था लेन देन का प्रमाण, उसके बाद आपका आया उचित दावा, और उसके बाद जो है फोर्थ पॉइंट है उत्पाद अथवा सेवाओं का उचित उपयोग। एक एक पॉइंट के बारे में चार चीज़ें पूछी हैं, चार ही नंबर का है तो एक एक पॉइंट के बारे में आपको एक एक नंबर मिलता चला जाएगा। उसके बाद गाइज आपका जो क्वेश्चन नंबर होगा ट्वेंटी, नौकरी या स्वरोजगार, यहाँ से भी कई बार आपका क्वेश्चन बनता है, ये भी चार नंबर का क्वेश्चन होता है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी भी आपका जो है चार ही नंबर का है। यहाँ पर नौकरी और स्वरोजगार के बारे में आप बताएंगे, पहले नौकरी के बारे में, उसके बाद स्वरोजगार के बारे में भी। नौकरी का मतलब क्या है, दूसरों के यहाँ जाके काम करना, और स्वरोजगार का मतलब वही है कि जब आप खुद का कोई बिजनेस खोलते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ लेते हैं। वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक कर देना कम से कम एक। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का आंसर आपके यहाँ तक जा रहे हैं, जो अभी तक आपके क्या चल रहे थे, फोर मार्क्स वाले क्वेश्चन। तो गाइस क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन से क्वेश्चन नंबर जो है आपका ट्वेंटी तक आपके कितने मार्क्स वाले क्वेश्चन चले हैं, फोर मार्क्स वाले। अब हम बढ़ लेते हैं आपके जो है गाइस क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की ओर, जहां से स्टार्टिंग हो रही है आपकी फाइव मार्क्स वाले क्वेश्चन की। तो ट्वेंटी वन वाले क्वेश्चन में जब फाइव मार्क्स का आपसे आंसर पूछा जाता है तो लॉन्ग क्वेश्चन की कैटेगरी में आता है, लंबा आंसर उसका देना पड़ता है कि व्यवसाय के राष्ट्रीय उद्देश्यों को संक्षेप में उल्लेख करिए। ठीक है, राष्ट्रीय उद्देश्य क्या है पहले ये बता दोगे, उसके बाद व्यवसाय के राष्ट्रीय उद्देश्य कौन कौन से होते हैं। देखिए मैं ये नहीं कह रही हंड्रेड परसेंट यही आपका पेपर आना है, मगर हाँ क्वेश्चन काफ़ी बार रिपीट होता है ना इस बोर्ड का, तो इसमें से काफ़ी सारे आंसर्स आपको क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएंगे। तो देखो पहला है रोजगार के अवसर, भाई व्यवसाय के राष्ट्रीय उद्देश्य कौन कौन से हैं, पहला ये है, दूसरा ये है। हेडिंग लिखोगे, हेडिंग के अंदर की डिटेल तो चाहे थोड़ी थोड़ी बना के लिख देना, गलत ना हो फिर भी मतलब ठीक हो, तो हेडिंग लिख के अंदर की डिटेल आप बनाते चल जाओ। कम से कम आपको लॉन्ग क्वेश्चन के लिए हेडिंग तो याद हो ही हो। तीसरी पॉइंट आप ये लिख देंगे, उसके बाद चौथा, पांचवा, भाई अगर आपसे पाँच जो है पाँच नंबर का क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो एटलीस्ट आप जो है फाइव हेडिंग तो उसकी देंगे ही देंगे। ठीक है, तो उसके बाद गाइस आपका जो है यहाँ से स्टार्ट हो रहा है फिर अब आपका हो रहा है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू स्टार्ट, जो अगेन आपका पाँच नंबर का क्वेश्चन है, ये भी लॉन्ग क्वेश्चन है। इसमें पूछा है जैसे कि बहुराष्ट्रीय कंपनी के किन्हीं चार लाभों का उल्लेख आपको करना है, तो बताएंगे पांच लाभ कौन कौन से हैं, पहले हेडिंग पता होनी चाहिए उनकी, उसके बाद आप डिटेल भरते चले जाएंगे। तो पांच लाभ पूछे हैं, पाँच ही नंबर का क्वेश्चन है, मान के चलो कि हर एक पॉइंट के ऊपर एक क्वेश्चन आप, एक नंबर आपको मिल रहा है। देन उसके बाद गाइज आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, थोक विक्रेता के कोई पांच कार्य बताइए। थोक विक्रेता के ऊपर काफ़ी बार क्वेश्चन आता है, ये भी पाँच नंबर का क्वेश्चन है। पाँच ही कार्य पूछेंगे, ज़्यादातर पांच ही चीज़ों के बारे में पूछेंगे पाँच नंबर वाले क्वेश्चन में। एक दो तीन चार पाँच इस तरीके से आप लिख देंगे, तो यहाँ पर भी आपको जो है मिल जाएंगे पूरे के पूरे पाँच नंबर। चलिए अब वीडियो के you know right hand side पर हम लोग चल लेते हैं। पांचवा कार्य यहाँ तक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू जो है वो भी हमारा पाँच नंबर का था। अब जो है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री भी जो है फाइव मार्क्स का ही था। ट्वेंटी फोर की ओर हम लोग बढ़ रहे हैं, तो ये अगेन आपका फिर से लॉन्ग क्वेश्चन है, फाइव मार्क्स का ही क्वेश्चन है, इस तरीके से आएगा। ठीक है, चलो तो ये समर्थन में कुछ कारण वगैरह आपसे पूछ रहे हैं, ये आप इस तरीके से बता देंगे। फिर हम बात करेंगे इस क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव की, जो अगेन फाइव मार्क्स का क्वेश्चन है। मतलब हम अगर बात करेंगे इस तो हम आप लोग देख पाएंगे कि आपका जो फाइव मार्क्स वाले क्वेश्चन है वो बेसिकली आपके कहाँ से स्टार्ट हो रहे हैं, वो आपके स्टार्ट हो रहे हैं। एक बार मैं आपको दिखा ही देती हूँ कि भाई ट्वेंटी तक आपके फोर मार्क्स वाले थे, तो ट्वेंटी वन से ट्वेंटी वन से आपके फाइव मार्क्स के स्टार्ट हुए हैं क्वेश्चन और ट्वेंटी वन से अभी हमारे ये चल ही रहे हैं। ये क्वेश्चन हमारे ट्वेंटी फाइव के आसपास तक चले हैं। ट्वेंटी फाइव तक आपके क्वेश्चन फाइव मार्क्स वाले चले हैं, आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरीके से। अब हम बढ़ेंगे भाई ट्वेंटी सिक्स की ओर, ठीक है, ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ने वाले। तो देखो आपका जो ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन आएगा इसमें आप देख सकते हो यहाँ से सिक्स से अंदाज़ा लगा लो कि सिक्स मार्क्स वाले स्टार्ट हो रहे हैं, ट्वेंटी सिक्स से सिक्स मार्क्स वाले क्वेश्चन स्टार्ट हो रहे हैं। तो देखिए यहाँ से आपसे जो है इस तरीके का कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। अगेन यहाँ भी आपको हेडिंग देनी है, छः नंबर का तो अच्छा खासा लॉन्ग क्वेश्चन हो जाएगा, तो हेडिंग्स आपको ध्यान रखनी है कुछ इस तरीके से, ठीक है। चलो आगे बढ़ लेते हैं। ट्वेंटी सिक्स का जो क्वेश्चन है वो बेसिकली आपका यहाँ पर फिनिश हो रहा है और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन जो है अगेन आपका छः नंबर का ही क्वेश्चन होगा, ये भी ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी सेवन आपका छः नंबर का क्वेश्चन है। तो यहाँ पर भी आप हेडिंग के थ्रू जो है लिखेंगे इसको, ठीक है। ये रही आपकी कुछ हेडिंग्स, इनको आप बनाएंगे। फिर आपका अगर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट स्टार्ट होता है तो ट्वेंटी एट का क्वेश्चन भी आई थिंक आपका छः मार्क्स का ही होगा। इसमें आप जो है लिखते चले जाएंगे, देख सकते हैं आप आ जाइए इधर वीडियो के जो है you know left hand side पर, तो यहाँ से अभी आपका ये आंसर जा रहा है ट्वेंटी एट का, ट्वेंटी एट का आंसर आपका यहाँ तक जाएगा। ये छः नंबर का ही क्वेश्चन था। उसके बाद ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन जो होगा वो भी आपका गाइस छः नंबर का ही होगा, ठीक है। इसमें तीन चार पॉइंट दे दिए, इनके बारे में ये आई थिंक आपके दो दो नंबर के आएंगे, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। बेसिकली डिटेल में मतलब आपकी थ्योरेटिकल पेपर होता है, पूरा का पूरा लिखना ही लिखना है, अच्छे से तैयारी कर लेते इसलिए आप, और कर लो तो ज़्यादा बेहतर होगा। ट्वेंटी नाइन का आपका जो क्वेश्चन है वो देखिए यहाँ से यहाँ तक हो रहा है फिनिश, आप देख सकते हो उसको। अब आ, आ जाते हैं थर्टी क्वेश्चन पर, जो कि लास्ट क्वेश्चन होगा आपके पेपर का, ये भी छः नंबर का ही होगा। तो टोटल आपको गाइस इस तरीके से यहाँ पर भी जैसे मान लिया कि स्वरोजगार में सफलता के लिए आवश्यक किन्हीं चार गुणों गुणों का वर्णन करो। अब देखो कुछ क्वेश्चन ना Business Studies में ऐसे आते हैं, आपने अपने कभी पापा को, घर पे के किसी बड़े को काम करते हुए देखा होगा, उनकी बातों से कभी महसूस किया होगा भाई स्वरोजगार का क्या मतलब है, खुद का रोजगार। अगर आपको खुद के रोजगार में सफलता पानी है तो आपके अंदर कौन कौन से चार गुण गुण होने चाहिए। पहली बौद्धिक योग्यताएं, दूसरी के भी आप सतर्क हो, दूरदृष्टि, दूर की सोच रखते हो, फिर है आपका आत्मविश्वास, आप कितने ज़्यादा you know कॉन्फिडेंस आपके अंदर, फिर ऐसे ही कोई एक और पॉइंट लिख दो आपके व्यवसाय, उस व्यवसाय का आपको ज्ञान भी होना चाहिए। तो कुछ इस तरीके से आपके यहाँ पर जो है मैंने आपको दिखा दिए हैं। टोटल आपकी बात करूं थर्टी क्वेश्चन आपके आते हैं पूरे के पूरे पेपर के अंदर। और क्वेश्चंस की बात करूं तो सबसे पहले वन मार्क वाला था, उसके बाद एक बार और मैं आपको दिखा देती हूँ शुरू से, ठीक है। तो पहले आपके टेन क्वेश्चन तो थे वन मार्क वाले, उसके बाद जो स्टार्टिंग हुई आपके थ्री मार्क्स वाले की, उसके बाद फोर मार्क्स वाले की, then five five marks वाले की, लास्ट में छः नंबर वाले की, ठीक है। तो वन मार्क वाले क्वेश्चन, उसके बाद थ्री मार्क्स वाले, देन फोर मार्क्स वाले, फोर के बाद फाइव और फाइव के बाद सिक्स। कुछ फूल सा मैंने बना दिया है, फूल अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर देना। चलो आई होप कम से कम इतना तो क्लियर हो ही गया होगा। अगर इस पेपर को भी तैयार कर लेते हो तो काफ़ी सारे क्वेश्चंस आपको यहाँ से भी मिल जाएंगे एग्जाम के अंदर आने को। चलिएगा, इस वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और एमसीक्यूज़ पर सही सही करके टिक लगा के आना, उल्टे सीधे टिक मार के मत आना कि बस तुक्का लगा दिया है ना। पढ़ के जाओ, अच्छे नंबर आ जाएँ। पेपर कैसा जाएगा बताना मुझे ज़रूर एक बार, आपका पेपर कैसा गया है। बात करूँ Business Studies की, इसके अलावा मैंने इसके अलावा भी अलग अलग सब्जेक्ट से जो है सॉल्व question paper डाले हैं, तो देख लीजिएगा आप चैनल के Playlist पर जाकर। और इन सभी सब्जेक्ट्स का पेपर कैसा आएगा इसकी अलग से Playlist चल रही है। अगर टीएमए तैयार नहीं है तो टीएमए के सोल्यूशन भी चैनल पर बहुत अच्छे तरीके से सॉल्व करके डाल रखे हैं, उनको भी देख लो। ट्वेल्थ क्लास में हो, आपके पास हिंदी है, इंग्लिश है, ज्योग्राफी है, हिस्ट्री है, ये सारे सब्जेक्ट्स हैं, होम साइंस वगैरह कोई सा भी सब्जेक्ट है तो सभी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज चल रही है, एक बार देख लेना, आपके सारे syllabus घर बैठे हो जाएंगे तैयार। इसके अलावा अगर आपके पास English सब्जेक्ट है तो English के लिए हमने एक नया चैनल शुरू किया है, उसका नाम है LEARN ENGLISH। So LEARN ENGLISH by Tabassum, इस चैनल का लिंक नीचे मिल जाएगा। यहाँ पर आपका ट्वेल्थ क्लास वाले, ट्वेल्थ NIOS वाले बच्चों का English का syllabus हो जाएगा कंप्लीट। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे दूसरे किसी टॉपिक के साथ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना और कमेंट सेक्शन में बताना मुझे। चलिए दूसरी वीडियो में मिलते हैं किसी दूसरे टॉपिक के साथ। Till then keep studying Pi Study. Thank you so much and good bye.